दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Indian experiment में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Iron shoulder. ये Iron shoulder आपको बहुत ही सस्ता, मतलब तेरह रुपये में पड़ेगा। और वैसे भी मार्केट में अगर आप Iron shoulder परचेज़ करने के लिए जाएंगे तो कम से कम ये आपको सौ डेढ़ सौ की रेंज में मिलेगा। जो वर्क करेगा उससे बेटर वर्क करेगा ये। तो दोस्तों देख रहे हैं कि मैं इसे जॉइंट जो लगा के दिखा रहा हूँ इससे दिखा रहा हूँ। तो चलिए तो चलिए दोस्तों इसकी मेकिंग पर चलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक टीन ले लेंगे और टीन की कटिंग कर लेंगे। मैंने इसकी दो शीट कट करके पहले ही ऑलरेडी रख रखी है। आप कटिंग करेंगे तो थोड़ा सा अपने हाथ पे कटने का थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दें। मैं इसे मार्क कर लूँगा तीन सेंटीमीटर, यानी कि तीन सौ एम एम का मार्क कर लूँगा। आप अपने अकॉर्डिंग भी इसे मार्क कर सकते हैं जितनी हाइट आपको Iron shoulder की बनानी है। और मैं क्या करूँगा, इस पर मार्क करने के बाद आधा सेंटीमीटर यानी कि पचास एम एम फोल्ड कर लूँगा। जैसे आपकी वीडियो में देखेंगे तो समझ जाएंगे। देखिए दोस्तों अब ये मैंने कटिंग कर ली है। कटिंग करते हुए आप थोड़ा सा अपने हाथ का ज़्यादा ध्यान दें क्योंकि ये टीन थोड़ा सा ज़्यादा शार्प होता है, यह हाथ में भी लग सकता है। अब मैं क्या करूँगा कि इसके साइड में आधा सेंटीमीटर मार्क कर लूँगा, दोनों साइड दोनों साइड मार्क करके। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ दोनों साइड मार्क करके, क्योंकि आपको पता लग जाएगा। देखिए आपको वीडियो में क्लियर दिखाई दे रहा होगा, मैंने दोनों साइड आधा आधा सेंटीमीटर मार्क कर लिया है और दोनों शीट ले ली है। अब मैं क्या करूँगा, जो मार्क किया है उसको थोड़ा सा फोल्ड करूँगा। आप अगर फोल्ड करेंगे तो थोड़ा आराम से करिएगा, क्योंकि फोल्ड करते टाइम थोड़ा सा हाथ में लगने का ख़तरा बढ़ जाता है। देखिए दोनों फोल्ड हो चुके हैं और मैंने दोनों पत्तियों को एक दूसरे के अंदर रख लिया है। देखिए हमने इसको फोल्ड कर लिया है दोनों को एक दूसरे में। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक है ना निशान लगा लेंगे। निशान लगाते हुए थोड़ा सा ध्यान रखेंगे क्योंकि ये जो होल करना है हमें दोनों पत्तियों के अलग करना है। और साथ ही ये भी ध्यान रखेंगे कि होल ज़्यादा ऊपर ना हो, क्योंकि इस होल में ही हमें बिट रखनी है। दोस्तों मैंने मार्केट से एक Iron shoulder का एलिमेंट ख़रीदा है, ये मुझे दस रुपये का मिला है। आप भी अपने यहाँ परचेज़ कर सकते हैं, किसी भी इलेक्ट्रिकल शॉप इन पे निकल जाएगा। देखिए ओपन करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखता है। और साथ में मैंने इसकी बिट भी परचेज़ करी है, ये मुझे तीन रुपए की मिली है, उसी हार्डवेयर की शॉप पे ही मिली है। अब मैं इसे फिक्स करूँगा। दोस्तों अब मैं इसे फिक्स करने जा रहा हूँ। आप थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान से देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, क्योंकि बिट को क्या करना है, एलिमेंट के बिल्कुल मिडल में लगाना है। अगर बिट को हम कहीं और दूसरी साइड लगाते हैं तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। ये होल जो मैंने आपको स्टार्टिंग में जब बताया था निशान लगाने के लिए दोनों साइड, इसी के अंदर ये बिट फिक्स होगा, क्योंकि इसके अंदर एक होल शो है।
और दोस्तों हमें होल करते हुए यही बात का ध्यान रखना है क्योंकि बिट इतनी ज़्यादा लंबी नहीं होती, अगर हम होल ज़्यादा ऊपर करेंगे तो बिट थोड़ी छोटी हो जाएगी। और आयरन सोल्डरिंग करते हुए क्या होता है, हमें इसे थोड़ा-थोड़ा रेती या फाइल से थोड़ा-थोड़ा क्लीन करना होता है, तो ये थोड़ा-थोड़ा इसकी जो बिट है वो कम होती जाती है, तो हमें उसी चीज़ का ध्यान देते हुए लगाना है। अब देखिए मैंने फिक्स कर लिया है, अंदर एक स्क्रू टाइट कर दूंगा मैं, क्योंकि ये टाइट रहेगा तो फिर जो एलिमेंट है इसका वो बाहर नहीं निकलेगा। तो अब मैं दूसरा जो इसका पीस है उसको भी लगाकर बंद कर देता हूँ। और थोड़ा सा वायर का ज़रूर ध्यान रखूँगा क्योंकि ये जो टीन शीट है ये वायर को कट कर सकती है। दोस्तों मैं दूसरी तरफ जो होल था उसकी तरफ भी स्क्रू टाइट कर देता हूँ।
तो दोस्तों दूसरी तरफ भी स्क्रू टाइट कर लिया है मैंने और अब मैं एक सात एम एम का पाइप का टुकड़ा ले लेता हूँ। मेरे पास वेस्ट पड़ा था तो मैंने वो ले लिया और इसको लेवल में करने के लिए मैं रेगमाल की थोड़ी सी हेल्प लूँगा, क्योंकि कटिंग करते हुए बिल्कुल इक्वल नहीं कटा मेरे से। शायद आपसे कट जाए तो दोस्तों मैं कह नहीं सकता, लेकिन मैं इतना परफेक्ट नहीं हूँ। तो दोस्तों इसमें होल कर लेंगे। होल करने के बाद इसमें एक नट बोल्ट टाइट कर लेंगे, जिस हिसाब से मैंने पहले ही आप फिक्स कर लोगे तो आपको साइज़ का थोड़ा सा पता रहेगा। और मैंने एक बफर लिया है, ये टेबल के सपोर्ट के लिए लगता है। ये आप चाहें तो लगाएं और वरना नहीं लगाएं, वरना आप एक प्लास्टिक का कट पीस भी ऊपर लगा सकते हैं। देखिए मैं अब कनेक्शन करने जा रहा हूँ और इसको मैं पाइप के अंदर से इसलिए ले लूँगा क्योंकि ऊपर जो होगा ऊपर की तरफ से मैं इसे फिक्स कर लूँगा। चलिए दोस्तों मैं अब कनेक्शन कर लेता हूँ। कनेक्शन में कोई इतना बड़ा इशू नहीं है क्योंकि हमें दोस्तों कनेक्शन में इसलिए इशू नहीं है क्योंकि इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव कुछ होता ही नहीं है, क्योंकि एलिमेंट है ये और हमें वैसे भी अपने बोर्ड में स्विच बोर्ड में लगाना है तो उसमें वैसे भी ने-, नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं होता। तो मैं इसे कनेक्शन करते हुए थोड़ा सा ध्यान से टेप कर लूँगा क्योंकि दोनों वायर साथ में ही रहेंगे। अगर मैं कनेक्शन करते हुए थोड़ा सा भी, थोड़ी सी भी अगर मैंने लापरवाही करी तो ये एलिमेंट ख़राब हो जाएगा और मेरी जितनी भी सारी मेहनत है सारी वेस्ट हो जाएगी। तो दोस्तों ये जो मैंने होल किया था दूसरी साइड और ये पाइप में भी किया था, तो इन दोनों को इक्वल कर लूँगा मैं और दोनों को फिक्स कर लूँगा। दोनों फिक्स करते टाइम एक चीज़ का ध्यान और रखना है दोस्तों, क्योंकि अगर ये एलिमेंट हीट करेगा तो ये पाइप भी मेल्ट हो सकता है, तो इसलिए मैं एमडीएफ का बोर्ड यूज़ करूँगा। देखिए मैंने दोनों तरफ से नट बोल्ट्स टाइट कर लिए हैं और आपको दिखाई भी दे रहा होगा कि एमडीएफ का पीस मैंने साइड में लगा रखा है। अगर ये साइड में लगा रखा है क्योंकि हीट होगा तो ऐसा नहीं होगा कि पाइप मेल्ट करे।
अब दोस्तों हमारा Iron shoulder का जो काम है 90 परसेंट पूरा कंप्लीट हो चुका है, लेकिन हम क्या करेंगे, पीछे से वायर को थोड़ा सा क्रॉस करके अंदर की तरफ फिक्स कर देंगे, जिससे कि अगर प्रेशर पड़े भी तो इनके जो जॉइंट्स हैं वो ना खुलें। और दोस्तों पाइप के दूसरे साइड को हम इंस्टेंट ग्लू यानी कि बॉन्ड जो हार्डवेयर की शॉप पे मिल जाता है उससे फिक्स करके दोनों को जॉइंट कर देंगे। अब दोस्तों इसका थोड़ा सा ऊपर की तरफ से देखेंगे तो थोड़ा सा लुक भी आ जाएगा। आप मुझे कहेंगे कि यार इतना सारा काम बता दिया आपने कि तेरह रुपये में कैसे बना। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, सिर्फ मैंने बिट परचेज़ की है और इसका एलिमेंट परचेज़ किया है और बाकी सारी चीज़ें जितनी भी हैं मेरी सारी वेस्ट से ही बनी है। तो चलिए दोस्तों मैं अब इसका टेस्ट करके दिखाता हूँ। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी हो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताएं दोस्तों, और मुझे ज़रूर सजेशन दें अगर कोई कमी रही हो तो। ऐसा नहीं है क्योंकि मैं परफेक्ट नहीं हूँ, बाकी परफेक्ट होने की कोशिश करूँगा आपके उससे। तो दोस्तों thank you for watching this video, और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मुझे थोड़ा सपोर्ट। और दोस्तों ये जो मैंने Iron shoulder बनाया है ये टेम्परेरी नहीं बनाया है, आप एक बार बनाएंगे तो ये मैं कह रहा हूँ आपको, और जो मार्केट से परचेज़ करेंगे आप Iron shoulder उससे बेटर ही वर्क करेगा, उससे कम नहीं करेगा, क्योंकि मैं जो आपको बताऊंगा बिल्कुल जेन्युइन बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि मैं आपको कुछ फेक बताऊंगा। Thank you for watching this video.